दोस्तों नमस्कार, मैं नरेंद्र पाल, मैं अपने YouTube channel Np Teacher Classes में आपका पुनः एक बार स्वागत करते हैं। दोस्तों मैंने डीएलएड 4th सेमेस्टर पेपर-1 आरंभिक स्तर पर भाषा गणित का विकास इस पाठ को शुरू किया था। इस पेपर के मैंने वस्तुनिष्ठ प्रश्नों को करा दिया है चार पार्ट, चार पार्टों में। इसके बाद में मैंने अति लघु उत्तरीय प्रश्नों का एक first top, first part upload कर दिया जिसमें टॉप टेन क्वेश्चन थे। इसके बाद मैं दूसरा पार्ट टू लेकर आया हूँ, इसमें टॉप टेन क्वेश्चनों को शामिल किया गया है, शामिल किया गया है। और देखते हैं कि आज का पहला क्वेश्चन क्या है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों। आपसे निवेदन एक बार फिर है, पुनः करना चाहते हैं कि मेरे यूट्यूब चैनल को लाइक एवं सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे आपको नए नए वीडियोज़ डीएलएड संबंधी एवं UPTET संबंधी नए नए क्वेश्चन की सीरीज मिलती रहे, जिससे आपकी तैयारी बेहतर तरीके हो जाए। चलो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन आज का है, आज का पहला क्वेश्चन है कि मिश्रित वाक्य किसे कहते हैं। मिश्रित वाक्य किसे कहते हैं, बढ़िया इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको छांट कर लाए हैं। मिश्रित वाक्य किसे कहते हैं? जिस वाक्य में मुख्य रूप उपवाक्य, जिस वाक्य में मुख्य उपवाक्य और शेष उसके आश्रित उपवाक्य हों तो उसे मिश्रित वाक्य कहते हैं। जैसे मोहन, जब मोहन यहाँ आया तब मैं घर पर नहीं था। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त वाक्य किसे कहते हैं। संयुक्त वाक्य किसे कहते हैं? जिस वाक्य में दो स्वतंत्र उपवाक्य किसी समाना समानाधिकरण करण समुच्चय बोधक तथा एक दूसरे से जुड़े हों वह संयुक्त वाक्य कहलाता है। जैसे सोहन पढ़ रहा है और सीता खेल रही है, ये क्या है? संयुक्त वाक्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतस्थ व्यंजन किसे कहते हैं? अंतस्थ व्यंजन किसे कहते हैं? जिन वर्णों के उच्चारण में जिह्वा मुख के किसी भाग को नहीं छूती और हवा बिना रगड़ खाए मुंह से बाहर निकल जाती है, ऐस जाती है, उन्हें अंतस्थ व्यंजन कहते हैं। ये कितने होते हैं? ये चार होते हैं, या, रा, ला, व, चार प्रकार के होते हैं। बहुत पूछा जाता है, very very important question. Next question है, कविता शिक्षण का महत्व बताइए। कविता शिक्षण का महत्व बताइए।
नंबर एक है, कविता मानव को रसपूर्ण तथा आनंद से परिपूर्ण कर देती है। दूसरा क्वेश्चन, दूसरा पॉइंट है, कविता मानव हृदय को प्रभावित करती है। तीसरा पॉइंट है, कविता द्वारा किसी समाज की संस्कृत एवं संस्कृत दर्शन, आदर्श तथा मूल्यों को अभिव्यक्त किया जाता है। चौथा पॉइंट है इसका, कविता शिक्षण शक्ति में सृजनात्मक शक्ति का विकास होता है। इसके द्वारा सृजनात्मक शक्ति का विकास होता है या करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हलंत। हलंत से आप क्या समझते हैं? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, इसको वेरी वेरी टिक लगाते हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। हलंत से आशय होता है कि स्वर से रहित वर्ण या आधा वर्ण। क्या है, हम आगे क्या लिखा है देखते हैं। आगे दिया है, हिंदी लेखन में जब किसी व्यंजन को स्वर रहित प्रदर्शित करना होता है तो हलंत का प्रयोग किया जाता है। ये का को स्वर रहित प्रयोग करना है तो क्या नीचे हलंत लगा देते हैं। इसी प्रकार ये ला को भी दिखाया गया है। अच्छा क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है सोलह नंबर का है, अपूर्ण विराम। अपूर्ण विराम से आप क्या समझते हैं? अपूर्ण विराम विराम किसे कहते हैं? यह किसी शीर्षक को उसी के आगे, किसी शीर्षक को उसी के आगे स्पष्ट करने के लिए किया जाता है। जैसे ये मेघदूत, आगे ये जो कामा दो बिंदी रखी है, ये आगे एक अध्याय, मतलब किसी शीर्षक को उसी के आगे स्पष्ट करने के लिए प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, उपवन, वायु, तालाब, रात्रि सभी के दो दो पर्यायवाची लिखिए। यहाँ पे क्वेश्चन में पूछ रहा दो दो, लेकिन यहाँ पे तीन चार ऐसे पर्यायवाची हमने लिखे हैं, जिससे कोई दो आपको लिखना है, पेपर में अगर आ जाए तो दो लिखना है यहाँ पे, इसलिए ज़्यादा लिखे कोई ना कोई याद रहेगा। तो चलो देखते हैं। नंबर एक है उपवन। उपवन इसमें क्या है? बाग, वाटिका, फुलवारी, बगिया। नेक्स्ट है वायु, पवन, अनिल, समीर, हवा, ये पर्यायवाची कहते हैं। अगर यहीं पे अगर समानार्थी पूछ दें तब भी यही हो जाएगा।
तालाब, जलाशय, ताल, सरोवर, रात्रि, रात, निशा, रजनी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुतलेख के चार लाभ लिखिए। सुतलेख से क्या क्या लाभ होते हैं ये हमें लिखना है। क्या क्या होते हैं देख लेते हैं। नंबर एक, विद्यार्थियों की श्रवण प्रक्रिया में यानी सुनने की प्रक्रिया में सुधार होता है। ठीक है। नेक्स्ट नेक्स्ट पॉइंट है, विद्यार्थियों में लेखन सामग्री का, विद्यार्थियों में लेखन सामग्री का विभाजन करना सीख जाते हैं। विद्यार्थी विराम चिन्ह आदि का ज्ञान हो जाता है तथा प्रयोग करना सीख जाते हैं। नेक्स्ट पॉइंट इसका नंबर चार है, विद्यार्थियों की बोध शक्ति में विकास हो जाता है या बोध शक्ति विकसित हो जाती है। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसको इम्पोर्टेंट, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट लगाते हैं, ठीक, कि पाँच का नौ से गुणा कीजिए तथा संक्रियाओं के नाम भी लिखिए। तो पाँच का नौ गुणा कर दिया, पाँच पाँच का पड़ा नौ बार, पाँच नौ पैंतालीस हो गया। अब इसमें सबसे इम्पोर्टेंट ये है कि गुण गुण जो ये आगे जो होता है ये पाँच गुणक गुणक और गुणनफल, ये गुणक गुणक नौ गुणनफल पैंतालीस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नंबर बीस का क्वेश्चन है, ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। ऐसे दो, दोनों में से कोई एक पूछा जा सकता है। सेलेक्टिव क्वेश्चन करके लाए हैं दोस्तों, देख लीजिएगा। इसमें क्या है कि भाग की संक्रियाएं बताइए, समझाइए। जो पाँच और सात, पाँच पैंतीस को पाँच से भाग किया गया है तो पाँच सते पैंतीस सात बार गया है, सात बार गया है, शेष फल शून्य रहा है, ये शेष फल शून्य रहा है। इसमें भाजक संख्या ये पाँच हो गई, ये भाजक हो गई, भाज्य ये पैंतीस, ये पैंतीस भाज्य हो गई, ये भागफल ये सात हो गया। तो दोस्तों ये रहे टॉप टेन आज के पार्ट टू था इसका। आपको कैसा प्रयास कैसा लगा कमेंट में बताइएगा और मेरे वीडियो को लाइक एवं सब्सक्राइब शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों में। धन्यवाद दोस्तों।